नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस नए वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे C R C I G C regulation two thousand twenty three का Chapter 6 OperatingCode का पार्ट 3। इसमें हम डिस्कस करेंगे system restoration, real time operation, demand and load management. तो अगेन जो हमारा फॉर्मेट है वो क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में रहेगा। System Restoration, सिस्टम से यहाँ पे मतलब है हमारा ग्रिड, अगर उसमें कोई भी मेजर डिस्टर्बेंस आता है या ब्लैकआउट जैसी कंडीशन होती है तो उस टाइम पे हमारे पास क्या प्रोसीजर है उसको रिस्टोर कर, करके उसके नॉर्मल स्टेट में लाने के लिए, इसको हम System Restoration प्रोसीजर बोलते हैं। इसको प्रिपेयर करने का काम एस एल डी सी और आर एल डी सी करते हैं और यह जो अपडेशन है यह एनुअली किया जाता है। सेम अगर हम रीजनल लेवल पर बात करें तो रीजनल लेवल पर कोई भी ब्लैकआउट या फिर पार्शियल ब्लैकआउट की जो प्रोसीजर है उसको रिस्टोर करने के प्रोसीजर को प्रिपेयर करने का काम आर एल डी सी करता है, वो जो रिलेवेंट की स्टेक होल्डर है उसके साथ मिलके। अगर किसी रीजन के अंदर किसी यूजर्स का जो पावर सिस्टम है उसमें अगर इस तरीके की कंडीशन आती है को यूजर ही करता है, बट वो कंसल्ट करता है S L D C, R L D C और एन एल डी सी के साथ। अब जो रिस्टोरेशन प्रोसीजर होती है इसको सिमुलेशन के थ्रू स्टडी किया जाता है। तो कौन-कौन सी ऐसी सिमुलेशन स्टडीज़ की जाती है, तो ऐसी काफ़ी सारी सिमुलेशन स्टडीज़ की जाती है। तो स्टार्ट करते हैं ब्लैक स्टार्ट कैपेबिलिटी। तो इसमें क्या होता है कि इसमें यह स्टडी किया जाता है कि कोई भी पावर प्लांट कैपेबल है या नहीं विदाउट एनी एक्सटर्नल सपोर्ट, वो खुद ब्लैक, ब्लैक आउट के केस में वो खुद पावर खुद को स्टार्ट करके ग्रिड में पावर इंजेक्ट कर सके, तो इसको ब्लैक स्टार्ट कैपेबिलिटी बोलते हैं। सेकंड है हमारा क्रैंकिंग पाथ बिल्डिंग। जब भी रिस्टोरेशन प्रोसेस चल रही है तो कौन सी step by step sequence follow किया जाएगा, तो इसको क्रैंक, क्रैंकिंग पाथ बिल्डिंग बोला जाता है। लोड स्विचिंग, अभी हमारा जो रिस्टोरेशन प्रोसेस के टाइम पे जो ग्रिड है वो डी एनर्जाइज स्टेट में है, तो जो हमारा लाइन चार्जिंग रहेगा, जो ग्रिड चार्जिंग रहेगा, वो इस तरीके से होना चाहिए कि कोई भी लाइन या फिर कोई भी ग्रिड ओवरलोड में आके ट्रिप ना हो जाए, तो इस स्टडी को लोड स्विचिंग बोला जाता है। लाइन एंड ट्रांसफार्मर चार्जिंग, इसका मतलब ये होता है कि जितने भी हमारे लाइन और ट्रांसफार्मर है वो अभी डी एनर्जाइज स्टेट में है, तो उनको हमको इस तरीके से चार्ज कर, किस तरीके से चार्ज करना है कि जिससे कि वो ओवरलोड ना हो और इक्विपमेंट की लाइफ भी हेल्दी रहे और साथ ही साथ जो उसका उसमें जो फॉल्ट क्रिएट हो सकता है ओवरलोडिंग कारण वो ना हो। तो इस तरह की स्टडी को line and transformer charging study बोला जाता है। फॉल्ट लेवल, हम जान जो हमारा नॉर्मल पावर सिस्टम के टाइम पे जो ऑपरेटिंग रेंज होता है किस, किसी भी ऑपरेशन का, तो उस टाइम पे जो फॉल्ट्स आ सकते हैं वो, और जो रिस्टोरेशन टाइम पे जो फॉल्ट्स आ सकते हैं, तो इस तरह की स्टडीज़ को हम फॉल्ट लेवल स्टडी हमारी करते हैं। And protection system, protection settings, जो नॉर्मल हमारी प्रोटेक्शन ऑपरेशन के टाइम पे और रिस्टोरेशन प्रोसीजर के टाइम पे जो हमारी प्रोटेक्शन सेटिंग्स है वो अलग रहेगी। तो इन सब की स्टडी करना, इन सबको सिमुलेशन के थ्रू स्टडी करना, ये इसका एक मेजर पार्ट होता है। तो ये स्टडीज़ कौन करता है? बेसिकली ये सब स्टडीज़ जो यूज़र्स होते हैं वो करते हैं, बट ये आरएलडीसी के गाइडेंस में इस स्टडी को परफॉर्म किया जाता है। अगर जो हमारा ब्लैकआउट होता है उसमें जो नॉर्मल स्टेप्स होती है जैसे कि पावर जनरेशन को स्टार्ट करना, ट्रांसमिशन करना, उसके अलावा कौन सी की स्टेप्स है जो जो वहाँ के रिस्पेक्टिव एल है वो इसको ले सकते हैं। अब जैसे कि हम जानते हैं कि जो हमारी फ्रीक्वेंसी को स्टेब्लिश करने के लिए हमारे पास काफ़ी सारी सर्विसेज होती है, जैसे कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी एंसिलरी सर्विसेज हो गया। तो इस तरीके की जो सर्विसेज है उस उनको उस टाइम पर सस्पेंड किया जा सकता है। साथ ही साथ जो पावर मार्केट एक्टिविटी, मतलब जो पावर का ट्रेडिंग होता है उस टाइम पे जो पावर को ड्रॉ किया जाता है पावर मार्केट के थ्रू, तो उस टाइम उस चीज़ को सस्पेंड किया जाता है। साथ ही साथ जो फ्रीक्वेंसी से जो ड्रूप इनिशिएट होता है जनरेटिंग स्टेशन में, उसको भी सस्पेंड किया जा सकता है, जिससे कि रिस्टोरेशन प्रोसेस को अच्छे से किया जा सके। अगर हम ब्लैक स्टार्ट के टाइम पे कोई भी जनरेटिंग स्टेशन सपोर्ट कर रहा है तो उसको किस तरीके से कंपनसेट किया जाता है। तो मान लीजिए अगर ब्लैक ब्लैक स्टार्ट किसी फिफ्टी नंबर के ब्लॉक से अगर ब्लैक स्टार्ट हुआ है, सॉरी ब्लैकआउट हुआ है, तो फोर्टी नाइन ब्लॉक के टाइम पे जो भी एनर्जी चार्जेस रहेगा उसका उस पर्टिकुलर स्टेशन का उसका वन वन टेन परसेंट उसको दिया जाएगा एज ए इंसेंटिव, मतलब एनर्जी चार्जेस। तो वो उसके लिए मोटिवेशन का काम करेगा। साथ ही साथ एनएलडीसी एक जो स्टेक होल्डर है उनके साथ कंसल्ट करके एक पूरी प्रिपरेशन, एक प्रोसीजर को प्रिपेयर करता है, जिससे कि जो ब्लैक स्टार्ट में जो भी पार्टिसिपेंट्स रहेंगे उनको एक तरीके से मॉनेटरी इंसेंटिव दिया जा सके। नेक्स्ट है हमारा Real-Time Operation. तो ग्रिड का जो Real-Time Operation है इसको डिफाइन करने के लिए हमारे पास कुछ स्टेट्स होती है। तो वो स्टेट्स डिफाइन की जाती है ऑपरेशनल पैरामीटर्स और इक्विपमेंट कंडीशन के हिसाब से। तो उसके कैटेगरी पर हमने पांच उसको पार्ट्स में डिवाइड किया है: normal state, alert state, emergency state, extreme emergency state, restoring state. तो नॉर्मल स्टेट का मतलब ये होता है कि जो भी हमारे पैरामीटर्स हैं वो well within the range operate हो रहे हैं। अलर्ट स्टेट का मतलब ये होता है कि कोई भी एक सिंगल कंटीजेंसी अगर आती है तो जो हमारे पैरामीटर्स है वो डेविएशन हो सकते हैं उसकी ऑपरेशनल रेंज से। इमरजेंसी स्टेट का मतलब ये होता है कि जो हमारे पैरामीटर्स है वो उनकी नॉर्मल रेंज से out of the range work कर रहे हैं और साथ ही साथ जो इक्विपमेंट है वो ओवरलोडिंग वाली कंडीशन में काम कर रहे हैं। ऐसी कंडीशन में जो ग्रिड ऑपरेटर्स है उनको इमीडिएटली स्टेप लेने की जरूरत है। किस तरीके की स्टेप? मान लीजिए अगर फ्रीक्वेंसी लो है तो उस टाइम पे उनको लोड को सेट करना पड़ेगा, और फ्रीक्वेंसी हाई है तो उस टाइम पे जनरेटिंग स्टेशन को काटना पड़ेगा या फिर जो हमारे सिस्टम प्रोटेक्शन स्कीम्स है उनको ऑपरेशन करना पड़ेगा। नेक्स्ट है हमारा एक्सट्रीम इमरजेंसी स्टेट। इसमें बेसिकली चार तरीके की चीज़ें हो सकती है। कैस्केडिंग ट्रिपिंग हो सकती है, जो हमारा अंडर वोल्टेज फ्रीक्वेंसी रिले है वो ऑपरेट हो रहा है, या फिर under voltage load shedding operation हो रहा है, या फिर कोई नेचुरल डिजास्टर आता है। तो इस वाली कंडीशन को एक्सट्रीम इमरजेंसी स्टेट का आ, के अंदर आता है। रिस्टोरेज टू स्टेट मतलब जब हमारा ब्लैकआउट हो चुका है या फिर कोई मेजर डिस्टर्बेंस आ चुका है, उस टाइम पे अगर हम सिस्टम को वापस से रिस्टोर करने के लिए जो जो भी एक्शंस ले रहे हैं तो उस वाली स्टेट को हम रिस्टोरेज स्टेट बोलते हैं। अगर हम अलर्ट स्टेट से नॉर्मल स्टेट में हमको जाना है तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? तो बेसिकली इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिस्टम ऑपरेटर की है, उसको ही टाइमली एक्शन लेना पड़ेगा। नेक्स्ट है हमारा इमरजेंसी स्टेट के टाइम पर कौन कौन सी एक्शंस ली जाती है और वो कौन लेता है। तो इमरजेंसी स्टेट डिफाइन करेगी कि मान लीजिए अगर फ्रीक्वेंसी बहुत हाई है तो उस टाइम पे जनरेशन को कम करना, और अगर फ्रीक्वेंसी बहुत लो है तो उस टाइम पे लोड को काटना। तो इस तरीके की जैसे लोड शेडिंग हो गया, जनरेशन यूनिट ट्रिपिंग हो गया या फिर लाइन ट्रिपिंग, इस तरीके के एक्शन को लिया जाता है और ये लेने का काम सिस्टम ऑपरेटर ही करता है। जो इमरजेंसी, एक्सट्रीम इमरजेंसी स्टेट होती है उसमें कौन कौन सी सिचुएशंस हो सकती है? तो अगर हम मान लीजिए हमारा सिस्टम अभी अलर्ट स्टेट से अलर्ट स्टेट में है या फिर इमरजेंसी स्टेट में है, उस टाइम पे जो भी सिस्टम ऑपरेटर ने एक्शंस ली थी उससे भी हमारा सिस्टम वापस से नॉर्मल स्टेट में नहीं आ पाया है, तो उसके बाद उस हो सकता है कि जो हमारा सिस्टम है वो एक्सट्रीम इमरजेंसी स्टेट में चला जाए। तो इस केस में चांसेस है कि generation plant tripping, bulk load shedding, under voltage load shedding, under under voltage load shedding और अंडर फ्रीक्वेंसी लोड शेडिंग, इस तरीके की एक्शंस सिचुएशंस हो सकती है, जिसके कारण जो हमारी नेशनल ग्रिड है वो फेल भी हो सकती है या फिर कोई मेजर डिस्टर्बेंस भी उसमें आ सकता है। हमारी रिस्टोरेटिव स्टेट क्या होती है और इसकी इफेक्टिवनेस क्या होती है? मतलब जब भी हमारा पावर सिस्टम है, अगर हम उसमें ब्लैकआउट या फिर मेजर डिस्टर्बेंस आ गया है, अगर हम उसमें वापस से जो हमारा सिस्टम ऑपरेटर है वो कंट्रोल एक्शंस को लेके जो भी ग्रिड, जो भी हमारे सिस्टम के एलिमेंट्स है उनको वापस से रिकनेक्ट करने की कोशिश करता है, साथ ही साथ जो लोड है उसको जनरेटिंग स्टेशन को वापस से रिस्टोर करने की जो एक्शंस होते हैं उस वाली कंडीशन को हम रिस्टोरेटिव स्टेट बोलते हैं। अब रिस्टोरेटिव स्टेट से हमारा सिस्टम कब नॉर्मल स्टेट में आएगा ये डिपेंड करेगा कि हमारी जो एक्शंस है उसमें कितनी इफेक्टिवनेस है। नेक्स्ट है हमारा Demand and Load Management. अब Demand and Load Management इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारा ग्रिड जो ग्रिड है वो बैलेंस पे काम करता है, जितना डिमांड है उतना सप्लाई अगर रहेगा तो ग्रिड का जो ऑपरेशन है वो रिलायबल और स्टेबल रहेगा। अगर ऐसे टाइम पे, इसलिए इसकी जो स्टडी है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो नेक्स्ट है हमारा कि जो ऑटोमेटिक Demand Management सिस्टम है ये क्या होता है? तो ऑटोमेटिक Demand Management स्कीम जो है इसमें बेसिकली अगर मान लीजिए ग्रिड में फ्रीक्वेंसी बहुत लो हो रही है तो उस टाइम पे ऑटोमेटिकली लोड शेड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इस स्कीम इस स्कीम को बहुत सारे स्टेट्स ने इसको इम्प्लीमेंट कर रखा है। तो इसमें क्या होता है, मान लीजिए हम छत्तीसगढ़ का एग्जांपल लेते हैं। छत्तीसगढ़ में जो शेड्यूल था, मान लीजिए एक्स पावर उनका शेड्यूल था, मतलब उनको एक्स पावर का रिक्वायरमेंट था और वो X plus something, X plus Y वो पावर ड्रॉ कर रहे हैं। तो ऐसे टाइम पर अगर फ्रीक्वेंसी लो होती है तो जो उनका वाई वाला जो पोर्शन रहेगा वो लोड शेडिंग के थ्रू, वो ऑटोमेटिक Demand Management सिस्टम के थ्रू लोड शेडिंग के थ्रू कम होता जाएगा। तो अब ये किस तरीके से होगा, यह कभी भी एक लमसम के रूप में नहीं होगा, ये हमेशा छोटे छोटे डिस्क्रीट ब्लॉक के फॉर्म में या रोटेशनल बेसिस पे यह वाई वाला पोर्शन लोड शेडिंग इसमें एक्ट करेगा। जैसे कि हो सकता है कि किसी एक स्टेट के किसी एक डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से पोर्शन को यह कट करेगा, फिर फिर रोटेशनल बेसिस पे ही वापस से उसके पावर को रिस्टोर कर देगा, किसी दूसरे को कट करेगा। तो इस तरीके से यह रोटेशनल बेसिस पे लोड को शेड करता है और उसको वापस से रिस्टोर करता है। तो इस तरीके से इसमें दोनों तरीके की फैसिलिटी होती है, लोड शेडिंग भी होता है और लोड रिस्टोरेशन प्रोसेस भी होता है।
नेक्स्ट है हमारा कि अगर मान लीजिए कोई भी एक्सट्रीम मेजर्स, अगर किस केस में लोड शेडिंग को इनिशिएट किया जाता है, तो लोड शेडिंग वाला जो स्टे, स्टेज है वो काफ़ी एक्सट्रीम केस में किया जाता है। वो वो कंसल्ट किया जाता है कि मान लीजिए कोई एस एल डी सी है, अगर वो असेस करता है कि नहीं अभी हमको करना ही पड़ेगा क्योंकि सिस्टम हमारा इमरजेंसी स्टेट में आ चुका है या फिर अलर्ट स्टेट में है, तो वो गाइडेंस वो कर तब वो इनिशिएट कर सकता है लोड शेडिंग को, या फिर I L D C को ऐसा लगता है कि नहीं अभी करना पड़ेगा क्योंकि सिस्टम की सिक्योरिटी खतरे में है, तो वो उस टाइम पे लोड शेडिंग को इनिशिएट कर सकता है। लोड शेडिंग की जो प्रोसेस होती है इसको किस प्रायोरिटी के हिसाब से एग्जीक्यूट किया जाता है, तो बेसिकली ये लास्ट रिजोर्ट होता है आ, किसी भी सिस्टम कंट्रोल करने का। तो जैसे ही अगर सिस्टम में वापस से रिस्टोरेशन किया जाता है तो सबसे पहले जो भी लोड शेड किया गया था उसको वापस से रिस्टोर किया जाता है after clearance from S L D C and R L D C C. तो ये था मेरा video C R C I G C regulation two thousand twenty three का Chapter 6 OperatingCode का। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।